राम का बुलावा आया है तो उसके लिए ना हवाई जहाज़ की ज़रूरत है, न मेरी अपनी गाड़ी की ज़रूरत है। मेरे पास कुछ भी नहीं रहता, मैं पैदल जाता। पैदल ही छोड़ दीजिए, अगर मेरा शरीर भी नहीं रहता तो मेरी आत्मा अवश्य जाती राम के पास। इसलिए कि मेरा संकल्प था कि जब तक राम अपने दरबार में विराजमान नहीं होंगे तब तक मैं Ayodhya नहीं जाऊंगा। राम का ससुराल भी नेपाल में है, जनकपुर में है। तो ससुराल इस तरह भी दामाद के लिए स्वागत के लिए, के लिए खड़ा रहता है, सदा खड़ा रहता है। तो उन लोगों ने अपने ओर से नेपाल के अनेकों नदियों की पानी, जो जल, जल जो है शुद्ध जल को भेजा, कहा कि हमारे नेपाल के दामाद को उनके ससुराल के पानी से अभिषेक कराया जाए। इस देश के प्रधानमंत्री भी आपके लिए बहुत अच्छे हैं कि आप सबको Ayodhya जाने के लिए अनेकों प्रकार की ट्रेन आपके एरिया, आपके शहर से खोला जा रहा है, जिससे आप सब Ayodhya जाएं और दर्शन करें। और मैं सभी हिंदुओं से कहूँगा कि ज़रूर एक बार तो कम से कम दर्शन रामलला का अवश्य करें। और सनातनियों से मेरा रिक्वेस्ट है कि Ayodhya जरूर जाए अपने जीवन में एक बार और रामलला के दर्शन करें। इससे बड़ा सौभाग्य और कुछ नहीं। तो आप बहुत बड़े सौभाग्यशाली हैं कि आपके जीवन काल में रामलला Ayodhya में पधार रहे हैं, रामलला अपने भव्य दरबार में पधार रहे हैं। इससे बड़ा सौभाग्य क्या चाहिए आम हिंदुओं के लिए। मोदी जी से कहूँगा, अपने एक, एक तुक साधु अपनी वाणी में कह रहा है कि मोदी जी अगर यहाँ भी एयरपोर्ट बन जाए रक्सौल में, तो यहाँ के भी सनातनी रामलला का दर्शन बहुत सरल तरीका से कर लेंगे। मैंने भी उसी तरह याद किया था राम को कि राम मैं उसी दिन आऊँगा जिस दिन तुम Ayodhya में विराजमान होगे, जिस दिन तुम अपने आसन पर विराजमान होगे, अपने महल में विराजमान होगे, उस दिन मैं आऊँगा दर्शन करने। अब इस टेंट में मैं दर्शन नहीं कर सकता हूँ, मैं इस बुरी स्थिति में तुझे नहीं देख सकता हूँ, मैं तुझे महल में देखना चाहता हूँ। आज वो दिन आ गया, उस महल में मैं देखने जा रहा हूँ।
चलो बुलावा आया है, प्रभु श्री राम ने बुलाया है। ऐसे में आज जगत गुरु वामाचार्य sewak sanjay nath जी महाराज जी से हम कुछ बात करेंगे। उनका बुलावा 22 जनवरी को Ayodhya में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा में, यानी कि उनका बुलावा आ चुका है। गुरुजी, 22 जनवरी रामलला का बुलावा, यहाँ पे निमंत्रण आपको मिल चुका है, किस तरह से आपका जाना होगा गुरुजी?
देखिए, राम का बुलावा आया है, राम का बुलावा आया है तो उसके लिए ना हवाई जहाज़ की ज़रूरत है, न मेरी अपनी गाड़ी की ज़रूरत है। मेरे पास कुछ भी नहीं रहता, मैं पैदल जाता। पैदल ही छोड़ दीजिए, अगर मेरा शरीर भी नहीं रहता तो मेरी आत्मा अवश्य जाती राम के पास।
इसलिए कि मेरा संकल्प था कि जब तक राम अपने दरबार में विराजमान नहीं होंगे तब तक मैं Ayodhya नहीं जाऊंगा। तो मैं अगर नहीं भी रहता इस शरीर में तो मेरी आत्मा जरूर जाती राम लला को देखने।
गुरु जी का एक प्रण था, सपना था और ये बचपन से Ayodhya नहीं गए, यानी कि एक बार भी Ayodhya नहीं गए। बस एक ही कारण था कि जब तक रामलला का भव्य मंदिर का निर्माण नहीं हो जाता तब तक वहां मैं पांव नहीं रखूंगा।
सपना तो पूरा हो गया और अभी मैं नहीं कहूँगा हो गया। जब मैं 22 तारीख को दर्शन कर लूँगा रामलला का, तब मैं समझूंगा कि मेरा संकल्प पूरा हुआ। मोदी जी से कहूँगा, अपने एक, एक तुक साधु अपनी वाणी में कह रहा है कि मोदी जी अगर यहाँ भी एयरपोर्ट बन जाए रक्सौल में, तो यहाँ के भी सनातनी रामलला का दर्शन बहुत सरल तरीका से कर लेंगे, उनके लिए बहुत सरल हो जाएगा। और मुझे उम्मीद है कि मेरी वाणी को मोदी जी सुनेंगे और इसे करने का प्रयास भी करेंगे। और मुझे ये आस है कि 24 तक रक्सौल में एयरपोर्ट बन जाएगा।
लेकिन आज गुरु जी अपने मुख से यह बोल दिए कि 2024 तक यहाँ पे एयरपोर्ट, यानी कि मोदी जी, यानी कि जो पीएम है, उनसे मांग कर दिए गुरु जी। तो
नेपाल के जल यात्रा चला राम के अभिषेक के लिए, अनेकों नदी का जल जिसमें है कलश में, तो इससे सिद्ध होता है कि वहाँ के हिंदू को भी भारत के हिंदुओं से बहुत अधिक लगाव है। और यह सब क्रियाएं देखने के बाद पता चलता है कि अब नेपाल भी बहुत जल्द ही पुनः हिंदू राष्ट्र बनेगा। राम हमारे पूर्वज हैं, सभी हिंदू समझते हैं कि वो हमारे पूर्वज हैं, हम सब उनके वंशज हैं। अगर जो नहीं समझता है वो कहा जाए कि उसको मूर्ख समझा जाए या अबोध कहा जाए, ज्ञान नहीं है। जो, जो राम को अपने पूर्वज समझ रहे हैं वो तो राम के लिए कुछ ना कुछ करेंगे। तो नेपाल के भी हिंदू समझते हैं कि मैं भी राम का राम ही मेरे पूर्वज हैं, इसलिए राम के लिए कुछ करना चाहिए। और भाग्य से राम का ससुराल भी नेपाल में है, जनकपुर में है, तो ससुराल इस तरह भी दामाद के लिए स्वागत के लिए, के लिए खड़ा रहता है, सदा खड़ा रहता है। तो उन लोगों ने अपने ओर से नेपाल के अनेकों नदियों की पानी, जो जल, जल जो है शुद्ध जल को भेजा, कहा कि हमारे नेपाल के दामाद को उनके ससुराल के पानी से अभिषेक कराया जाए।
तो क्या लगता है गुरुजी, हिंदू राष्ट्र यानी कि जल्द से जल्द नेपाल में घोषित हो जाएगा गुरुजी?
मैंने लिखा था कि हिंदू सोया हिंदू राष्ट्र खोया। कुछ वर्षों पहले हिंदू सो चुके थे, उन्हें खतरा महसूस नहीं हो रहा था, लेकिन सोने का परिणाम यह हुआ कि नेपाल धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र हो गया।
जो मात्र विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र था। लेकिन अब हिंदू फिर जग गए हैं नेपाल के, और इतने तेजी से जगे हैं कि अब इस सोने वाले भी नहीं है जब तक हिंदू राष्ट्र न हो जाए।
राजतंत्र यानी कि घोषित करने में सारे लोग जो भी जनता है वो लगे हुए हैं। क्या लगता है क्या राजा फिर से दोबारा नेपाल में आ सकते हैं गुरुजी?
हिंदू राष्ट्र का मतलब होता है राजा, बिना राजा का हिंदू राष्ट्र कैसा? और ये तो राम का ससुराल है और राम के ससुर भी राजा थे, तो राम भारत के हैं और ससुराल उनका नेपाल है, तो नेपाल में पुनः राजा का होना अति आवश्यक है, तब न नेपाल के ससुर वहाँ राजा के रूप में विराजमान रहेंगे। इसलिए राजा का आना जरूरी है और राजा आएंगे तभी हिंदुओं की सुरक्षा हो सकती है। हिंदू तो बचेगा, सनातन धर्म बचेगा।
गुरुजी वहाँ पे ए, कितने संख्या में साधु संत लगभग आने वाले हैं गुरुजी वहाँ?
देखिए, सुनने से तो लगा है कि चार हज़ार साधु संत आएंगे और तीन हज़ार से पैंतीस सौ के लिए सौ तक विशेष अतिथि आएंगे जो देश विदेश के भी होंगे। लेकिन यह सिर्फ उद्घाटन के लिए है। मैं आम हिंदुओं से कहूँगा, पूरे भारत, नेपाल और विश्व में जहाँ भी सनातनी है उनसे भी मैं मेरा विनती है कि वो रामलला का दर्शन करने के लिए चौबीस तारीख से जाना चालू कर दें। और भारत में, नेपाल में तो रामलला द्वार से अक्षत आया है, अक्षत बांटा जा रहा है, आमंत्रित लोगों को किया जा रहा है। इसमें लोग जाएं, जिन्हें नहीं भी मिला है वो भी जाएं। चौबीस के बाद सभी आम सनातनियों से मेरा रिक्वेस्ट है कि Ayodhya जरूर जाए अपने जीवन में एक बार और रामलला के दर्शन करें। इससे बड़ा सौभाग्य और कुछ नहीं। तो आप बहुत बड़े सौभाग्यशाली हैं कि आपके जीवन काल में रामलला Ayodhya में पधार रहे हैं, रामलला अपने भव्य दरबार में पधार रहे हैं। इससे बड़ा सौभाग्य क्या चाहिए आम हिंदुओं के लिए। इसलिए सभी हिंदुओं से मेरा विनती है, निवेदन है कि चौबीस तारीख से Ayodhya जाने का कार्य प्रारंभ कर दें।
22 जनवरी को Ayodhya में अपना पांव रखेंगे गुरुजी, तो वो पल कैसा होगा गुरुजी?
वो पल कल्पना से परे होगा, जिसे मैं सोच भी नहीं सकता, अपनी वाणी में व्यक्त भी नहीं कर सकता हूँ। उस समय मुझे यह एहसास होगा कि मैं यह तन श्री राम से मिल रहा है, श्री राम में विलीन हो रहा है, इस इससे अधिक और क्या मैं कर सकता हूँ। और वह विलीन का समय जो होगा वो आनंद का परम चरम सीमा होगा।
हमारे देशवासी और चंपारण के लोग और रक्सौल के लोग को कुछ संदेश गुरुजी।
देखिए, आप सब बहुत भाग्यशाली हैं कि आपके जीवन काल में Ram Mandir का निर्माण हो रहा है और उसमें रामलला विराजमान होंगे।
आपके ऊपर ईश्वर की बहुत बड़ी कृपा है, आपके जीवन काल में हो रहा है। बहुत लोगों ने इस चीज़ को देख नहीं पाया, जिन्होंने क्रांति किया, आंदोलन किया, वे सब आज दुनिया में नहीं है। उसके बाद ये हो रहा है। आप बहुत अच्छे और बहुत सौभाग्यशाली भाग्यशाली भी हैं कि आपके जीवन काल में हो रहा है। मैं साथ साथ ये भी कहूँगा कि आप इस देश के प्रधानमंत्री भी आपके लिए बहुत अच्छे हैं कि आप सबको Ayodhya जाने के लिए अनेकों प्रकार की ट्रेन आपके एरिया, आपके शहर से खोला जा रहा है, जिससे आप सब Ayodhya जाएं और दर्शन करें। और मैं सभी हिंदू से कहूँगा कि ज़रूर एक बार तो कम से कम दर्शन रामलला का अवश्य करें।
आप कभी वहाँ पे गए नहीं, लेकिन आपका दिल जो दिल या यानी कि सीने में जो राम बसे, हालांकि राम ने आपको बुला ही लिया गुरुजी।
तो कहा गया है कि जो सही दिल से, जिसमें कोई छल कपट ना हो और ईश्वर को याद करता है, ईश्वर किसी ना किसी रूप में उसके सामने प्रकट हो जाते। मैंने भी उसी तरह याद किया था राम को कि राम, मैं उसी दिन आऊँगा जिस दिन तुम Ayodhya में विराजमान हो गए, जिस दिन तुम अपने आसन पर विराजमान हो गए, अपने महल में विराजमान हो गए, उस दिन मैं आऊँगा दर्शन करने। अब इस टेंट में मैं दर्शन नहीं कर सकता हूँ, मैं इस बुरी स्थिति में तुझे नहीं देख सकता हूँ, मैं तुझे महल में देखना चाहता हूँ। आज वो दिन आ गया, उस महल में मैं देखने जा रहा हूँ।